शूमत ध्यानम प्यारे बच्चों आज ओल्लाइन कलास का प्रथम दिन है और पाठ्य सुची के अनुसार कक्षा सष्ठी के संस्कृत पुस्तक का प्रथम पाठ प्रारंब करने जा रहे हैं इसको ध्यान से सुने और समझें कोई कठनाई हो उसे पूछ कर कठिनाई को दूर करें कोई वी कार्य प्रारंब करने से पहले इस्वर की बंदना प्रार्थना सभी लोग करते हैं उसी प्रकार हम सभी इस पुस्तक को प्रारंब करने से पुर्व इस्वर को प्रार्थना करें कि जिस लक्ष को पाने के लिए विद्या गढ़न कर रहे हैं इस्वर या प्रमात्म अच्छी बुद्धी दे जिससे हम उन्नती को प्राप्त करें बुद्धी को अच्छे मार्व पर चलाने के लिए पुस्तक के प्रिष्ठ एक में मंत्र दिया गया है उसे पढ़ें और सस्वर वाचन का भी अभ्यास करें मंत्र है स्वस्ति पंथा मनुचरेम शूरिया चंद्र मशाविव पुनरददता घनता जानता संगमे मही स्वस्ति का अर्थ होता है कल्यान कारी पंथा मनुचरेम मारगों का अनुशरन करें पंथा मतलव रास्ता मारग अनुशरन अनुचरेम अनुशरन यह इसका अर्थ है आगे सुरिया चंद्र मशाविव सुरिये और चंद्र आदी जितने भी देवता हैं जो लगातार निरंतर कारे करते रहते हैं कभी नहीं रुखते हैं उसी परकार हम सभी निरंतर अपने विद्यागरहन पढ़ाई के काम में निरंतर लगे रहें कभी दूसरे कामों में नहीं लगे सबसे पर्थम काम पढ़ना है पढ़ते रहें उसके बाद है पुनरददता घनता जानता संग में मही और उत्तम दान शिक्षा आदी देने वाले के साथ ग्यानी विद्वान शिक्षक के साथ हमेशा संग करें उनके साथ रहें बुरी लोगों से दूर रहें इन भावनाओं के साथ बच्चो अपने विवहार को शुधारे यही आज का पुस्तक के पुर्थम पाठ से पुर्व जो मंत्र दिया गया है इस मंत्र का अर्थ है इस मंत्र को सस्वर वाचन का भ्यास करते हुए याद भी करे और उसके अर्थ जो नीचे दिया गया है उसको वीडियो के माध्यम से आप उसको अपने CW कोपी में लिखे भी और उसको याद भी करें